हेलो गाइज, मैं हूं एस एल धाकड़। हमारे YouTube channel Dhakad knowledge point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गाइज, ANM प्रशिक्षण राजस्थान से रिलेटेड लेटेस्ट सूचना व एएनएम की लेटेस्ट वैकेंसी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। गाइज, ANM प्रशिक्षण राजस्थान हेतु 27 जनवरी 2021 को काउंसलिंग होने जा रही है। मात्र दो दिन बीच में शेष बचे हैं, दोनों वर्किंग डे है। अगर आपके पास कोई लेटर नहीं आया है और आपको CUT OFF के बारे में भी पता नहीं है तो सीएमएचओ कार्यालय डायरेक्ट फ़ोन करके भी पूछ सकते हो, आपका नाम के बारे में पूछ सकते हो कि लिस्ट में आपका नाम है या नहीं, और कर, कौन सी कैटेगरी की CUT OFF जारी है ये भी आप बेधड़क पूछ सकते हो, जवाब दिया जाएगा। गाइज, एक बात और बता दूं कि आपने अगर एक से अधिक फॉर्म अप्लाई कर रखा है तो जहां पे CUT OFF कम जारी है वहीं पे काउंसलिंग अटेंड करें और डॉक्यूमेंट्स बिल्कुल रेडी रखें, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स में थोड़ी सी मिस्टेक हुई तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, इसलिए डॉक्यूमेंट्स आपको कंप्लीट रखने चाहिए। डॉक्यूमेंट्स में आपको टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, दोनों के सर्टिफिकेट, जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, मूल निवास प्रमाण पत्र। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए इससे रिलेटेड मैं वीडियो बना चुका हूँ, इसको विस्तार से जानने के लिए प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देख सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं जोधपुर, झुंझुनू व कुछ अन्य डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहां पे कितनी CUT OFF जाने वाली है, इसके बारे में बता देता हूं। गाइस, ये है जोधपुर की CUT OFF. गाइस, ये देख पा रहे हैं, ये है जोधपुर की CUT OFF. 21 जनवरी को लेटर जारी हुआ था, 27 जनवरी को सुबह 9 बजे काउंसलिंग होगी। काउंसलिंग का सेंटर रहेगा उम्मेद अस्पताल परिसर जोधपुर, उम्मेद हॉस्पिटल परिसर में काउंसलिंग होगी। जनरल की CUT OFF कितनी जा रही है इसके बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 82.600 CUT OFF जारी है। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 82.00 CUT OFF जारी है। अगर आप एमबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 81.00 CUT OFF जारी है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 73.20 CUT OFF जारी है। एससी कैटेगरी से बात करते हैं तो 78.2 CUT OFF जारी है। एसटी कैटेगरी से बात करते हैं तो 73.200 CUT OFF जारी है। आज आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की बात करें तो 55.846 CUT OFF जारी है। आशा सहयोगिनी की बात करें तो 64.600 CUT OFF जारी है। डाइवोर्स तलाकशुदा की बात करें तो 68.00 CUT OFF जारी है। अगर आपने दिव्यांग से फॉर्म अप्लाई किया है तो 52.8 CUT OFF जारी है। गाइस, ये था जोधपुर का आंकड़ा। अब आगे बात कर लेते हैं झुंझुनू में कितनी CUT OFF जारी है। गाइस, ये है झुंझुनू की CUT OFF. 21 जनवरी 2021 को ही लेटर जारी हुआ है। झुंझुनू झुंझुनू में एएनएम एडमिशन की काउंसलिंग बीडी अस्पताल कैंपस झुंझुनू में आयोजित की जाएगी। इसके लिए इसके लिए आवश्यक डॉक्यूमेंट्स के साथ समय पे पहुंचे। गाइज यूआर कैटेगरी की बात करें तो 83.00 CUT OFF जारी है। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो 80.80 CUT OFF जारी है। एससी कैटेगरी की बात करें तो 79.60 CUT OFF जारी है। एसटी कैटेगरी की बात करें तो 71.60 CUT OFF जारी है। एसटी कैटेगरी की बात करें तो 71.85 CUT OFF जारी है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो 72.00 CUT OFF जारी है। एमबीसी कैटेगरी की बात करें तो 78.80 CUT OFF जारी है। दिव्यांग की बात करें तो 49.20 CUT OFF जारी है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की बात करें तो 52.00 CUT OFF जारी है। आशा सहयोगिनी की बात करें तो 55.85 CUT OFF जारी है। इन्होंने लिख रखा है कि हमने रजिस्टर्ड डाक से लेटर भिजवा चुके हैं, फिर भी अगर लेटर आपको रिसीव नहीं हुआ हो तो दिए गए CUT OFF से ज़्यादा मार्क्स हो तो आप काउंसलिंग अटेंड कर सकते हैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ। गाइज मैंने ई भास्कर से झुंझुनू वाला वीडियो बनाया है, इसलिए आपको शायद स्क्रीन पर दिखाई नहीं दे रहा होगा, तो आप आज के दैनिक भास्कर पेपर में झुंझुनू की CUT OFF मेरिट देख सकते हैं। गाइज अब बता देता हूँ अलवर ज़िले की CUT OFF के बारे में पहले भी बता चुका हूँ, परंतु कल कुछ चेंजेस करके इन्होंने संशोधित CUT OFF निकाली हैं, इसलिए आपको दोबारा देख लेनी चाहिए। अलवर की संशोधित CUT OFF इस प्रकार जारी है। यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 83.80 CUT OFF जारी है। एससी कैटेगरी से बात करते हैं तो 79.88 CUT OFF जारी है। एसटी कैटेगरी से बात करते हैं तो 76.40 CUT OFF जारी है। ओबीसी कैटेगरी से बात करें तो 81 CUT OFF जारी है। एमबीसी कैटेगरी से बात करें तो 82.40 CUT OFF जारी है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो 77.80 CUT OFF जारी है। आंगनबाड़ी की बात करें तो 61.80 CUT OFF जारी है। आशा सहयोगिनी की बात करें तो 64.00 CUT OFF जारी है। दिव्यांग हैंडीकैप्ड की बात करें तो 57.85 CUT OFF जारी है। विधवा तलाकशुदा की बात करें तो 67.00 CUT OFF जारी है। तो गाइज ये थी अलवर की संशोधित लिस्ट, आप पहले वाले लिस्ट से मैच कर सकते हो।
गाइज अभी भी कुछ ज़िले ऐसे हैं जिनकी CUT OFF के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं मिली है। आज संडे है, कल मंडे को लगभग सभी ज़िलों की CUT OFF के बारे में सूचना प्राप्त कर ली जाएगी। गाइज अब तक 27 डिस्ट्रिक्ट हो चुके हैं। अगर आप किसी भी ज़िले की CUT OFF के बारे में जानना चाहते हो तो इंड स्क्रीन पे लिंक आएगा, उसको क्लिक करोगे तो सभी ज़िलों की CUT OFF आप देख पाओगे। फिर भी इससे रिलेटेड कोई भी क्वारी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। फ्रेंड्स मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि ऐसे ही जानकारी प्रद वीडियो बनाता रहूँ, आप तक भेजता रहूँ। Thank you, जय हिंद, जय भारत।